तो ये घर की मूली के पत्ते हैं साथियों, इनको जो है अलग से छांट लेंगे और मैं इस बार कुछ दूसरी टाइप की बना रही हूँ, तो आप इसे देखते रहिए।
और साथ ही साथ आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। साथियों देखिए मूली के थोड़े से पत्ते मैंने काट लिए, ये पत्ता गोभी काट ली और जो मूली थी ना उसको मैंने साफ़ करके इस तरह से सिलबट्टे में थींच लिया है, यानी कूट लिया है। बाकी की तैयारी में ये टमाटर, प्याज, लहसुन और हरी मिर्च, थोड़ी सी अदरक और ये सौंफ, जखिया और लाल मिर्च है। जखिया की जगह आप जीरा भी ले सकते हैं। सरसों का तेल लिया है, pahadi recipe सरसों के तेल में बनेगी। ये मैंने तड़का इसमें डाल लिया है। तड़का जैसे चटक जाता है तो प्याज और दो कली लहसुन की इसमें मैं हम डाल लेंगे, क्योंकि हमने दूसरी जगह भी लहसुन काट के रखा हुआ है तो उसको यूज़ करेंगे। और इसको बहुत ज़्यादा डार्क हमें नहीं करना है प्याज को, बस हल्का गोल्डन जैसे ही कलर आ जाता है उसके बाद हम इसमें डाल लेंगे जो प्याज और टमाटर, हरी मिर्च, अदरक, ये सब हमने काट के रखा था ना, इस इन चीज़ों को हम डाल लेंगे और इसमें इसको हल्का सा फ्राई होने देंगे और इसमें मसाले डालेंगे। वीडियो शूट होना छूट गया था साथियों, इसलिए मैं बता देती हूँ। इसमें किचन किंग मसाला, हल्दी और थोड़ा सा हमने इसमें लाल मिर्च भी डाली है। तो इसको हम पकने देंगे और अच्छा फ्लेवर मसालों का आ जाए इसलिए हम इसको ढक के पकाएंगे। तो ढक लेते हैं और एक मिनट बाद हम चेक करेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा ये गल चुका है टमाटर। और आ, मैं बताना भूल गई, इसमें नमक भी हमने डाल लिया है। तो अब ये मूला जो हमने काट के रखा है, मूली जिसको हमने थींच के रखा है, उसको डाल लेते हैं। और इसको ज़्यादा हमें भूनना नहीं है वरना ये कड़वी हो जाएगी। तो बस केवल तीस सेकंड के लिए ही भूनेंगे, आप समझ लीजिए, बस मसाला मिक्स होने तक ही हमें इसे भूनना है। बाकी की जो सब्जियां हैं ना उसे भी हम इसी में डाल लेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये बहुत ही आसान रेसिपी है साथियों और केवल पाँच मिनट में बनके ये तैयार हो जाती है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इसको अब मसाला मिक्स करके ढक्कन लगा के पका लेंगे तीन मिनट तक। और आपको लगे कि थोड़ा अभी कच्चा है तो एक मिनट और पका लीजिए। बस ये बहुत ही टेस्टी सब्जी है साथियों, एक बार ट्राई करके आप ज़रूर देखना। और आपको कैसी लगी रेसिपी आप ज़रूर इसमें कमेंट बॉक्स में लिखना। इसमें अमचूर भी हम डाल लेंगे और बस ये देखिए सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। बाय, जय हिंद।